फिरोजबाद के मूल निवासी और बीजेपी की राष्ट्री महामंत्री रहे नव निर्वाचित राजसबाद सांसा डॉक्टर अनिल जैन के स्वागत में एक विशाल रैली फिरोजबाद में निकाली गई वहीं शहर के सुभाज ते रहे पर बीजेपी योबा मोर्चा द्वारा फूल मालाओं के साथ जोरदार स्वागत भी किया गया इस लैली में बीजेपी पार्टी के कारिक करताओं साहित फिरोजबाद की जनता का जनसमूब भी उमड़ा वहीं डॉक्टर अनिल जैन की राजसबा सांसत बनाए जाने को लेकर संभातता राहूल चौहा ने लोगों की राये भी लिए रोजबाद के वरिष्ट नेता और अनिल जैन जी जिनको रासबा सांसत का जो पदवार गिनल हुआ है वहीं बात अगर अनिल जैन जी की जिए पुराना बीजेपी पार्टी से उनका पुराना रगाप रहा है और जो राश्टी मामंत्री के पदपर भी भारती जनता पार् है किस तरीके से भीड पूरी फ्रोजबाद की जनता जहां इतने हर्टोर लास में हैं उनके स्वागत सम्मान के लिए वहीं हम यह जैन मंदिर चौराय पर अभी जहां मौद हैं यहां देख सकते हैं किस तरीके के जनता का यहां हमूर हुजूम यहां उमला पड़ा हुआ है तरीके से चनता मां पूरेत एक जोस्त वभ्याबते अपने अन्यता अनिल जहन जी के लिए जो तरह बोला नहीं दो को करें अब इनकल लूकर अबने ड़ी मोद करें अड़र आप रहुएंट कर रहे हैं उनका वाविनंदर करते हैं कि अत्रिफ और पुराने वीजेपी वरिष्ट नेता है अनिल जैनजी उनको राश्का संसद चुना गया है क्या मैचूस करते हैं आप क्या मानना है डॉक्टर अनिल जैन जी को राजसभा सांसत चुने जाने पर पूरा फ्रोजवाद गोरब से अपने आपको अभीवूत मान रहा है और ऐसा लग रहा है कि फ्रोजवाद के लिए माननी मोदी जी ने एक नया तोफा दिया है हमारे राष्टी नेत्रत फ्रोजवाद के बिसे में चंता करना है और इसी परपेक्ष में डाक्टर अनिल जैन जी को राजसभा सांसत चुन करके जो सांसत की कमी फ्रोजवाद में थी हमारे पास फरोजाबाद में सांसद नहीं था तो राजसवा सांसद के रूप में डाक्टर अनिल जैन जी को चुन करके फरोजाबाद के ऊपर एक उपकार किया है अब पारसद से लेकर के पी-म तक पूरी कड़ी भारती जनता पार्टी के साथ जुड़ गई है पूरा सहर हर सुलाद से गौवर्बान में महसूस कर रहा है और आगे 2019 में लोगसाबाद चुनाब भी फरोजाबाद से हम निशित रूम से जीत के जाएंगे ऐसा हमारा माना है पूरा फरोजाबाद आज उत्साहित है और अपने आपको एक गदगद महसूस कर रहा है कि मौदी जी ने फरोजाबाद में जो सांसाथ की कमी थी उसको पूरा कर दिया है हम सब लोग इस उत्साह से लब रेज जाएं मेरा नाम सुरील मिस्टायफ तरीके से मिला है यह मैं समझता हूँ पूरे फरोजाबाद के साथ पूरे देश के लिए खुजी है कोगी भारती जन्ता पार्टी का राश्टाबा के अंदर बहुमत नहीं था लेकिन अब जो पिछले बिल अटके हुए थे राजस्वामें पूरी तरीके से मोदी जी के हाथ मजबूत हुएं और एक देश को नई तरक्की का रास्ता फ्रोजबाद के द्वारा मिल ला है अब उनका पूरी तरीके ठेकेदारी जलाते थे है अब उनका पूरी तरह से यहां से जमीन उखड़ जाएंगे यहां Ped सब्सक्राइब करता में इतना उत्सा इतना है कि यह से समाजबादी पार्टी का तो खेल खतम और भात्यंता पार्टी का अब तो सपार बस्पादे को खड़े-खड़े रह जाएंगे बीजेपी के सारे जंडे अब दिल्ली पर फेराएंगे 2019 अमारी नरेद मोधी पुने प्रदान मंत्री बनेंगे उसमें फौद जली फौद बनेंगे आपके बच्चों के हुजवल भविश्य के लिए अच्छी सिक्षा है तू अब खुल चुका है किट्स केंपस स्कूल जिसमें अनुबबी सिक्षक सिक्षकाउं द्वारा बहतर सिक्षा वह खुला वातावरन बच्चों को दिया जाएगा सिर्फ इतना ही नहीं पीने के लिए आरो वाटर, खेलने के लिए ग्राउन वो आकर संग कक्षाएं बच्चों को उपलग्द कराई जाएंगी इससे बच्चों का शारिरिक वा मानसिक विकास हो सके मुख्यरूप से बच्चों के लिए कंप्यूटर क्लासेस के भी विवस्ता की गई है किट्स कैंपस स्कूल महावीर नगर गली नमबर दो, अमबेटकर पार्क के सामने फिरोजबाद संपर्क करें 705595693 7617676876 आपकी बच्चों के बैतर भविश्य के लिए अब दूर नहीं जाना होगा आपके अपनी शेहर फिरोजबाद में आरबी कॉन्वेंट स्कूल जिसमें अनुगभी सिक्षक सिक्षकाओं द्वारा बैतर सिक्षा वखुला वातावरण बच्चों को दिया जाएगा सिर्फ इतना ही नहीं पीने के लिए आरो वाटर, खेले के लिए ग्राउंड वो आकर्शिक खक्षाएं उपलब्द कराई जाएंगी इसमें बच्चों का मानसिक वो शार्रिक विकास हो सके प्रविश प्रारम खक्षा प्लेवे से एट तक आर्वी कॉंवेंट स्कूल सक्टर नंबर तीन सुहाग नगर पिरोजबाद संपर्ट सूत्र डारेक्टर अखिल यादव 9458567821 प्राचारे श्वेता जैन 9045645583